तो आज के इस वीडियो में भारतीय राजनीति से जुड़ा एक जबरदस्त किस्सा सुनाने वाला हूं, जब तीन यादव नेताओं की तिगड़ी पूरे संसद के ऊपर भारी पड़ गई थी, पूरे संसद के ऊपर गदर काट के रख दिया था। एक तरफ पूरे देश के सांसद थे और दूसरी तरफ इन तीन यादव नेताओं की तिगड़ी थी। ये तीन यादव नेताओं की तिगड़ी पूरे संसद के ऊपर भारी पड़ी थी। तो आखिर क्या है वो किस्सा और कौन थे वो तीन यादव जो पूरे संसद के ऊपर भारी पड़ गए थे, आज की इस वीडियो में इसी किस्से के बारे में लोग बात करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा और अंत तक जरूर देखिए। चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। देखने के बाद इसे जितना हो सके उतना ज्यादा शेयर करने का काम जरूर। दोस्तों, तारीख थी आठ मार्च दो हज़ार दस।
कीजिए।
पूरी दुनिया आठ महिला दिवस मना रही थी और इसी दिन तत्कालीन कांग्रेस की सरकार, जिसके प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे, मनमोहन सिंह की सरकार महिला आरक्षण बिल लेकर आई थी और इसे राज्यसभा और लोकसभा में पेश किया गया था।
अंतर्राष्ट्रीय मार्च।
कांग्रेस की सरकार महिला आरक्षण बिल को राज्यसभा से पास कराने में कामयाबी हासिल कर चुकी थी। हालांकि इस महिला आरक्षण बिल का राज्यसभा के अंदर भी जमकर विरोध किया गया था। विरोध कुछ इस प्रकार का था कि नेताओं ने सभापति के माइक को तोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन फिर भी किसी तरीके से कांग्रेस पार्टी राज्यसभा से इस बिल को पास कराने में कामयाब हो चुकी थी, जिसके बाद कांग्रेस की सरकार ने इसे लोकसभा के अंदर पेश किया और लोकसभा के अंदर इस महिला आरक्षण बिल का तीन यादव नेताओं की तिगड़ी ने जमकर विरोध किया, जमकर गदर काटा, जमकर हंगामा किया। विरोध इन तीन नेताओं ने इस प्रकार से किया कि इस बिल को संसद के अंदर फाड़ दिया, इसका गोला बनाकर सभापति के ऊपर फेंका गया। इतना ज्यादा इन तीन नेताओं ने हंगामा किया कि सभापति को मार्शल तक बुलाना पड़ा। मार्शल भी इन तीन यादव नेताओं को काबू करने में असफल रहा। वो तीन यादव नेता थे Lalu Prasad Yadav, Mulayam Singh Yadav और Sharad यादव। इन तीन यादव नेताओं ने इस महिला आरक्षण बिल का जमकर विरोध किया। लगभग जितनी दूसरी पार्टियां थी सब इस महिला आरक्षण बिल के समर्थन में थी, एक दो नेताओं को और छोड़ दिया जाए, लेकिन ये तीन यादव नेताओं ने इस बिल का जबरदस्त विरोध किया, जमकर विरोध किया। Lalu Prasad Yadav ने तो बयान जारी किया और कहा कि नब्बे प्रतिशत लोग इस महिला आरक्षण बिल के विरोध में हैं और किसी भी कीमत पर हम इस महिला आरक्षण बिल को पास नहीं होने। प्रसाद यादव का समर्थन करते हुए Mulayam Singh Yadav ने गुस्से में कहा कि हम सारी सीमाओं को लांघ जाएंगे, हर सीमाओं को लांघ जाएंगे, लेकिन इस महिला आरक्षण बिल को किसी भी कीमत पर पास नहीं होने देंगे।
Lalu होने देंगे।
Sharad यादव ने एक ऐसा बयान दिया जो उस समय काफी ज्यादा विवादों के केंद्र में था। Sharad यादव ने कहा कि अगर यह महिला आरक्षण बिल पास हो जाता है तो इससे जो पर कटी महिलाएं हैं वो एससी एसटी ओबीसी महिलाओं का हक छीन लेंगी, उनका हक खा जाएंगी। उस वक्त Sharad यादव का ये बयान काफी ज्यादा विवादों में रहा था, इसकी काफी ज्यादा आलोचना हुई थी, जिसके बाद Sharad यादव ने अपने बयान को लेकर माफी भी मांगी थी, लेकिन इसके विरोध में झुके नहीं थे। इन तीन यादव नेताओं ने उस वक्त ऐलान कर दिया था, उसमें से विशेषकर Lalu Prasad Yadav और Mulayam Singh yadav ने ऐलान कर दिया था कि हम मनमोहन सिंह सरकार से अपना समर्थन वापस ले लेंगे अगर ये बिल पास हो जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि उस वक्त कांग्रेस की सरकार एक अल्पमत की सरकार थी जो Lalu Prasad Yadav और Mulayam Singh yadav के दम पर चल रही थी। उस वक्त इन तीन यादव नेताओं के पास लगभग 80 लोकसभा की सीटें थी और जिसके वजह से इनके पास राजनीतिक शक्ति काफी ज्यादा थी और इसी के दम पर इन्होंने इस महिला आरक्षण बिल का विरोध किया था, जिसके वजह से वो बिल पास नहीं हो पाया था। आप लोग सोच रहे होंगे कि आज इस किस्से के बारे में बात क्यों कर रहा हूं, तो दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि नरेंद्र मोदी की सरकार एक बार फिर से महिला आरक्षण बिल लेकर आई है। नरेंद्र मोदी की सरकार ने विशेष सत्र संसद का बुलाया है और सत्र के दूसरे दिन इस महिला आरक्षण बिल को पेश किया गया है। कि अब ऐसा बताया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी की सरकार महिला आरक्षण बिल को पास कराने में कामयाबी हासिल कर सकती है, क्योंकि अब ना तो Mulayam Singh yadav है, ना ही Sharad यादव है और संसद के अंदर Lalu Prasad Yadav भी नहीं है। तो ये तीन यादव नेताओं की तिगड़ी नहीं है जो इस महिला आरक्षण बिल का सबसे ज्यादा विरोध कर रही थी। आपके मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि इन तीन यादव नेताओं की तिगड़ी ने इस बिल का आखिर विरोध क्यों किया था। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि आखिर महिला आरक्षण बिल है क्या। तो महिला आरक्षण बिल के अंदर यह सुनिश्चित किया जाएगा कि लोकसभा के अंदर, दिल्ली विधानसभा के अंदर और देश की तमाम राज्य सरकारों की विधानसभाओं में महिलाओं को 33% आरक्षित सीटें दी जाएंगी, यानी 33% जो सीटें होंगी वो महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी। अब आप सोच रहे होंगे ये तो बहुत ही अच्छा कदम है, इससे महिलाओं को पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन बढ़ेगा, महिलाओं की संख्या में वृद्धि होगी और महिलाओं को कहीं ना कहीं एक सशक्तिकरण मिलेगा। फिर ये तीन यादव नेता इस बिल का विरोध क्यों कर रहे थे? इससे पहले आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि बीजेपी के भी कुछ नेता थे जो इस महिला आरक्षण बिल के विरोध में थे। वर्तमान उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और हुकुम नारायण देव यादव, ये दो बीजेपी के नेता ऐसे थे जो इस महिला आरक्षण बिल का विरोध कर रहे थे। दरअसल Lalu Prasad Yadav, Mulayam Singh yadav और Sharad यादव इस महिला आरक्षण बिल का विरोध इसलिए कर रहे थे क्योंकि उनका ये मानना था, उनकी ये मांग थी कि इस महिला आरक्षण बिल के अंदर ओबीसी, एससी, एसटी और माइनॉरिटी यानी कि अल्पसंख्यक महिलाओं के लिए अलग से आरक्षण की व्यवस्था की जानी चाहिए, क्योंकि इन तीनों नेताओं का या इनकी पार्टियों का ऐसा मानना था कि अगर ये बिल पास हो जाता है तो जितनी भी मॉडर्न महिलाएं हैं, खास तौर पे जो जनरल कैटेगरी की महिलाएं हैं उनको इस आरक्षण का सबसे ज्यादा लाभ होगा। क्योंकि आप खुद सोच कर देखिए दोस्तों, जो ओबीसी, एससी, एसटी और माइनॉरिटी के जो पुरुष नेता होते हैं, पुरुष समाज से आने वाले जो नेता होते हैं, उनका ही रिप्रेजेंटेशन उतना ज्यादा नहीं है जिनका दूसरे समाज के नेताओं का है। तो महिलाओं का कहां से हो पाएगा? उनकी महिलाएं तो वैसे भी कम पढ़ी लिखी होती हैं, कम जागरूक होती हैं, तो वो इस आरक्षण का लाभ कैसे ले सकती हैं? इसीलिए इन यादव नेताओं ने महिला आरक्षण बिल का विरोध किया था और इसमें अलग से एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के लिए आरक्षण की व्यवस्था की मांग की थी। मुझे भी ऐसा लगता है कि महिला आरक्षण बिल में एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के लिए अलग से आरक्षण की व्यवस्था की जानी चाहिए, जिससे कि जो इन समाज की महिलाएं हैं इनको भी एक पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन अच्छे तरीके से मिल सके। बाकी आप सभी लोग क्या सोचते हैं कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। बाकी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम यहाँ पर मेरी आईडी आप सभी लोगों को मिल जाएगी, उसको आप जाकर फॉलो कर सकते हैं। बाकी मुलाकात करता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।